आज कार्तिक का पहला दिन है। अब मैं कथा करने लगी हूँ कार्तिक की। श्री कार्तिक भगवान की जय, लक्ष्मीपति विष्णु भगवान की जय। अब मैं कार्तिक की पहले दिन की कथा करने लगी हूँ, सुनो आप लोग। श्री कार्तिक महत्व व्रत कथा पहला अध्याय। श्री सूत जी बोले, जब देवर्षि नारद श्री कृष्ण चंद्र से मंथना करके चले गए, तब हर्ष से गदगद होकर सत्यभामा ने अपने पति श्री कृष्ण चंद्र से कहा, हे स्वामीन, मैं धन्य हूँ, मेरा सफल जीवन धन्य है, मैं अपने आप को कृत्य कृत्य समझती हूँ। मेरे जन्मदाता वे माता पिता भी धन्य हैं, क्योंकि उन्होंने निसंदेह त्रिलोक सुंदरी मुझ सत्यभामा को जन्म दिया है। इस सुंदरता का ये प्रभाव है कि आपके सोलह हजार रिश्ते के रहते हुए भी मैं आपको विशेष प्रिय हूँ। केवल इसी के लिए मैंने कल्प वृक्ष के साथ आदि पुरुष आपको विधि पूर्वक संकल्प कर नारद जी के लिए उस समय समर्पित कर दिया कर दिया था, जब संसार के लोग कल्प वृक्ष का नाम तक नहीं जानते थे। वही कल्प वृक्ष उस समय से मेरे आंगन में लगा हुआ है। मैं हे मधुसूदन, तीनों लोकों के स्वामी भगवान लक्ष्मीपति की मैं अतिशय प्रीतमा हूँ, इसलिए मैं आपसे कुछ पूछने की इच्छा करती हूँ। यदि आप चाहते हैं तो मेरे प्रश्न का उत्तर विस्तार पूर्वक मुझसे कहिए, जिसे सुनकर मैं अपना कल्याण करूँ। मुझे वह उपाय बताइए जिससे कल पर्यंत पर्यंत भी मेरा एक आपका एक मेरा एवं आपका वियोग कदापि न हो। श्री सूत जी ने कहा। इस प्रकार अपनी प्रियतमा सत्यभामा की बातें सुनकर श्री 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 कृष्ण जी मंद मंद मुस्कुराने लगे। सत्यभामा का हाथ अपने हाथ में लेकर हास प्रयास के साथ कल्पवृक्ष के नीचे पहुंचे और उस स्थान से सब सेवकों को हटा दिया। सत्यभामा की ओर देखकर हंसे, साथ ही पूछा कि क्या वह उपाय सुनेंगी सुनोगी? सत्यभामा भगवान के इस अनुराग को देखकर संतुष्ट और पुलकित हो गई और कृष्णचंद्र जी भी सत्यभामा को देखकर गदगद हो गए। श्री भगवान जी ने कहा श्री भगवान जी ने कहा, हे देवी, वास्तव में इस सोलह हजार स्त्रियों के रहते हुए भी मुझे तुम प्राण से तुल्य प्रिय हो। तुम्हारे लिए तुम्हारी कल्प वृक्ष वाली जिद रखने के लिए देवताओं के साथ इंद्र से भी लड़ गया था। हे प्यारी, जो पूछना तुम पूछना चाहती हो तो वह बड़ी ही अद्भुत बात है। तुम्हें मैं जो किसी को ना देने वाली बहुमूल्य वस्तु को भी दान दे देता हूँ, ना करने वाला काम भी कर देता हूँ, छिपाने वाली बात भी कह देता हूँ, तो फिर मुझसे पूछने की आवश्यकता ही क्यों है, क्यों थी? तुम्हारे मन में जो प्रश्न है पूछो, मैं कहूँगा। सत्यभामा ने कहा, हे नाथ, मैंने पूर्व जन्म में कौन सा दान, व्रत अथवा तपस्या की थी कि जिसके प्रभाव से मैं संसार में पैदा होकर भी संसार के बाधाओं से मुक्त हूँ?
और आपकी अर्धांगिनी हूँ। सर्वदा गरुड़ पर सवारी करती हूँ। आपके साथ इंद्रादि देवताओं के यहाँ आपके जाने पर आपके साथ मैं भी जाती हूँ। यही मैं पूछती हूँ कि मैंने उस जन्म में कौन सा शुभ कर्म किया है, पूर्व जन्म में मैं कौन थी, मेरा कैसा स्वभाव था और मैं किसकी पुत्री थी। श्री कृष्ण चंद्र ने कहा, हे प्रिय, तुम सावधान होकर सुनो, मैं तुम्हारे पूर्व जन्म की कथा कहता हूँ। उस समय, उस जन्म में तुमने जिस पवित्र व्रत को किया था सो बतलाता हूँ। जबकि सतयुग का अंत हो रहा था, उस समय मायापुरी उस समय मायापुरी में एक आति गोत्र वाला देव शर्मा नामक ब्राह्मण निवास करता था। वह समस्त वेदों तथा वेदांगों में पारंगत अतिथि पूर्वक अग्निहोत्री तथा सूर्य नारायण का व्रत करता था। सर्वदा सूर्यदेव की उपासना करने के कारण वह दूसरे सूर्य की भांति देदीप्यमान था। उसको वृद्धावस्था में गुणवंती नाम की एक कन्या उत्पन्न हुई। देव शर्मा को उस पुत्री के अतिरिक्त कोई संतान नहीं थी। उसने अपनी पुत्री का विवाह अपने एक शिष्य चंद्र के साथ कर दिया। पुत्र विहीन देव शर्मा अपने शिष्य चंद्र को अपने पुत्र के समान मानते थे और जितेंद्र चंद्र भी देव शर्मा को अपने पिता के सदृश समझता था। एक दिन चंद्र और देव शर्मा दोनों कुश और समिधा लाने के लिए वन में गए। इधर उधर घूमते हुए हिमालय के समीप एक वन में पहुँच गए। तब उन्होंने एक विकराल राक्षस को अपनी ओर आते हुए देखा। उसे देखकर ये दोनों भय से व्याकुल हो गए। शरीर के अंग शिथिल हो गए और वे भागने में असमर्थ हो गए। यम समरूप उस राक्षस के उन दोनों उन दोनों को मार दिया। उन राक्षस ने उन दोनों को मार दिया। हमारे गणों ने उस क्षेत्र के प्रभाव और दोनों उन दोनों के धार्मिक स्वभाव के कारण उन दोनों को वैकुंठ धाम में पहुंचाया। जीवन भर उन दोनों ने जो सूर्यदेव का आराधन किया था, उसी से मैं उन पर बहुत प्रसन्न था। हे प्रिय शिव, सूर्योपासक, गणेश जी के पूजक, वैष्णव और शक्ति के पूजक, जैसे वर्षा का पानी समुद्र में गिरता है उसी भांति ये सब अंत में मेरे ही समीप आते हैं। अच्छा, जो शिव जी ने मानता है, जो सूर्य को मानता है और जो गणेश जी को मानता है, वैष्णव के शक्ति के पूजक। अकेला मैं ही नाम और क्रिया के भेद से पांच रूपों में विभक्त हूँ। जैसे किसी का नाम देवदत्त है, वही देवदत्त किसी का बाप है, किसी का पुत्र है, किसी का भाई है और किसी का भतीजा है, लेकिन वास्तव में यह देवदत्त एक ही है। अस्तु सूर्य के समान तेजस्वी वे दोनों मेरे वैकुंठ में आकर रहने लगे। विमान पर यात्रा करते थे। उनका उनका मेरे समान स्वरूप, उनका मेरे समान रूप था। वे मेरे ही समीप रहते थे और उनके शरीर में दिव्य चंदन लगा रहता था। कार्तिक महत्व की पहले अध्याय की कथा समाप्त। राधे राधे, हरे कृष्णा। लक्ष्मीपति विष्णु भगवान की जय।
कार्तिक के दिन, कार्तिक के पूरे महीने इस स्वरूप की पूजा की जाती है। यशोदा मैया के साथ दामोदर भगवान का, कृष्ण का दामोदर स्वरूप की पूजा की जाती है।